गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आएम टेन गोयल, वेलकम टू क्लास सेकिन, आएम टीचर इन एम डीएम चिल्डर अकेडमी, अपनोंने सेकिन लेसन स्टार्ट किया था, काइंड्स ओफ हाउसेज, जा टोपिक क्या था, लेसन का नाम क्या था, काइंड्स ओफ हाउसेज कितने परकार के घर होते हैं, सबसे पहले अपनोंने पढ़ा था, लोग एगो टाइम के हाउसेज, कैसल एंड्स केव, दैन न्यू हाउसेज, जो डिल्ली यूज, मतलब पक्का हाउसेन और कच्चा हाउसेज, जो लोग रहने के लिए बनाते हैं, नेक्स्ट, आज का अपन न्यू टोपिक है, people living in the hills and mountains have houses with sloping roofs, sloping roofs क्या होता है, मैं आपको डिटेल में समझाते हूं, sloping roofs, यह मैंनिकल एक model बनाया था, पक्का हाउस वाला, sloping roofs, इसको अपने slide वाली roof, रूफ यानि कि छत, यह होती है, जो यह जो पार्थ है, छत का यह slide roof, यह sloping roof कहलाता है, इससे क्या होता है, जो बारिश का पानी होता है, वो यानि कि आम भाशा में बोल जाए, कि slip हो जात है, यह एक अठा नहीं होता है छत पे, अब अपने lesson रिट करते हैं, people living in the hills and mountains have houses with sloping roofs, कुछ लोग रहने के लिए परवतों पे रहते हैं, hills पाडियों पे रहते हैं, with sloping roofs, वो sloping roofs की छत बनाते हैं, this type of roofs helps the snow and rain to slide off easily, वो ही, कि यह चत किसलिए काम आती है, sloping roofs, अपनोंने lesson में पड़ा है, snow and rain to slide off easily, यानि कि जो बरफ होती है, बरफ का जो पानी बन जाता है, melt होके, वो यहाँ जमा ना हो, सिधा slide कर जाए, and जो rain, heavy rain हो, वो घर को नुकसान ना करे, damage ना करे, इसलिए यह slide बन के नीचे गिर जाए, इसलिए यह sloping roof वाले घर बनाय जाते हैं, there are some houses that are not very common, कुछ houses ऐसी होते हैं, जो बिलकुल समान्य नहीं होते, they are special houses, where बहुत ही विशेश houses होते हैं, घर होते हैं, found only in certain places, कुछ विशेश स्थानों पर ही मिलेंगे आपको, वो पढ़ते हैं, अपने in desert, in desert का मतलब यह होता है, कि जैसे कोई बंजर भूमी हो, या सुनसान हो, या कोई मरुस्तल हो, इसके बहुत सारे word meaning निकलते हैं, बट यह आगे पढ़ते हैं, people travel from one place to another, for food and live in one place only for a short while, people जो है, एक लोग जो है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर, किसलिए जाते हैं, food, भोजन को कमाने के लिए यात्रा करते हैं, एक दूसरे से दूसरे स्थान पर, and live in one place, और रहते हैं, एक स्थान से, दूसरे स्थान पर, they live in tents made of floors and canvas, earlier tents were made of animal skin, वे रहने के लिए कई स्थानों पर tents, tents आप देख सकते हैं, ये कपड़े का बना होता है, बनाते हैं, canvas भी इसको बोलते हैं, कई लोगों को कही रहने के लिए, कोई समान नहीं मिलता है, जैसे bricks हो गया, या कोई मिटी नहीं होई, वहाँ कोई tents होता है, जैसे ये animals की, कोई शिकार करते हैं, animals जंगल में, उनकी skin स से भी बन जाता है, और ये cloth से भी बन जाता है, तो इसको क्या बोलते हैं, tent house, similarities मान रूप से, there are houses made of blocks of ice, समान रूप से जो houses होते हैं, कुछ घर होते हैं, वो किस से बनते हैं, लिंटों से बनते हैं, but कुछ यहाँ, ice की block, यानि कि जो बरफ होती है, उसके block से यहाँ घर ब इगलूज जाती होती है, एक इगलूज जाती इसके घर ऐसे होते हैं, कुछ, उसको क्या कहते हैं, उनके घर को कुछ कहते हैं, और वो किस से बने होते हैं, बरफ से बने होते हैं, there are houses made of blocks of ice, ice की इंटों से बना होता है, यह इगलूज जाती का घर, these are called इगलूज, इसलिए इसको इगलू इस भी कहते हैं, such houses are seen in very cold places, ऐसे houses अपने कहां देखते हैं, ठंडे स्थानों में, which are covered with snow, किसे ढखे होते हैं, बरफ से ढखे होते हैं, throat out the year of for example, the Arctic, अपने उधारन के तोर पे, Arctic में ये देख सकते हैं, in some places, where it rain heavily, कुछ स्थानों पे, वर्षा जो होती है, बहुत भारी वर्षा तेजी से आती है, houses are made on bamboo poles, वो क्या होते हैं, bamboo poles, मतलब poles होते हैं, खंबे, bamboo घर को ही कहते हैं, ऐसे houses जहां rain वर्षा, मतलब हैं, तेजी से आती है, उनको खंबों पे घर बना जाते हैं, तो उनको क्या कहते हैं, bamboo poles, they are called stilt house, और उनको stilt houses कहा जाता है, यह देख सकते हैं, आपकी book में, that is pole, यह जो नीचे खंबे हैं, pole के उपर यह घर बनाया गया है, that is a bamboo poles, and इसको क्या कहा जाता है, stilt house, and next, some people live in houseboats, that float on water, कुछ लोग होते हैं, वो houseboat में, houseboat में रहते हैं, houseboat बनाते हैं, we can see houseboat in Kashmir and Kerala, हम देख सकते हैं इनको, houseboat को किसमें देख सकते हैं, Kashmir और Kerala जैसे स्थाम पर देखते हैं, some houses are on wheels, and can be driven to different places, कुछ house ऐसे होते हैं, जो एक स्थान से, दूसरे स्थान पर जा सकते हैं, कैसे जा सकते हैं, wheels, जो पहियों पर, wheels यानि कि पहियों पर बने होते हैं, यानि कि, they are called karma, उनको क्या कहते हैं, karma, आपकी बुक में दे सकते हैं, karma, ये पहियों पर हैं, wheels पर बने होते हैं, यानि कि एक ऐजे, गाड़ी की तोर पर बना होते हैं, इसके अंदर ही house बना होते हैं, ये एक स्थान से, दूसरे स्थान पर जा सकते हैं, इनको ये शोट रूम में अपने बोलेंगे, car is a houses on wheels, car is a houses on wheels, that can be driven to different places, यानि कि इसको अलग-अलग स्थानों पर ले जा सकते हैं, next house boats, car ma are and tents are temporary houses, जो ये house boat होते हैं, ये जो बना हुआ हाउस boat, पानी में चलते हैं ना, boat उसके ओपर house बनाया गया है, house boats, karma and tents are, ये जो होते हैं, stilt house, house boat, car वाइए, ये क्या होते हैं, temporary houses, ये लंबे सामय तक नहीं चल सकते हैं,